नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पर आप सबका स्वागत है। और आज self employment with Rakesh Bansal में मैं शेयर करूंगा आप लोगों के साथ दो ट्रेडिंग पिक्स। पहला तो है दोस्तों मतवाला हाथी और दूसरा है काला गुलाब। और जैसा मैंने आपसे वादा करा है कि मेरा फोकस है totally totally on self employment. और देखिए, जो भी चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ वहाँ पर आपको सीखने और कमाने दोनों के मौके मिलेंगे और बड़े अच्छे से चीज़ को समझाऊंगा। तो जो मेरा पहला स्टॉक है वो है मतवाला हाथी। देखिए, मतवाला हाथी जो है वो है H D F C bank. देखिए क्यों है ये मतवाला हाथी, इसकी क्लैरिटी आपको मिलेगी जब आप देखेंगे H D F C bank का टेक्निकल चार्ट। देखिए ये है H D F C bank का टेक्निकल चार्ट। यहाँ पर अगर आप देखें, यहाँ पर अगर आप देखें चार जुलाई के आसपास भाव था तेरह सौ बावन, थ्री फिफ्टी टू, अभी भाव है three ninety, thirteen ninety two. अब आप देखें ये छोटे मझोले काउंटर्स हैं सिटी यूनियन बैंक, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर एक रैली देखने को मिली है एक सौ बत्तीस रुपये से, वन थर्टी टू से एक non stop rally towards one sixty three. यहाँ पर अगर आप देखें फेडरल बैंक के अंदर, यहाँ पर एक रैली देखने को मिल चुकी है फ्रॉम नाइन्टी रुपीज़ टू हंड्रेड and seven. फिर आप आईसीआईसीआई बैंक को देखें, ये देखिए आईसीआईसीआई बैंक को देखें तो आईसीआईसीआई बैंक के अंदर भी आप देखें तो एक रैली देखने को मिली है सेवन ट्वेंटी से सेवन नाइन्टी एट तक की। और अब अगर आप देखें H D F C bank, ये मैंने लेवल्स दिए हैं अपनी जो एवरेजेस प्लॉट करी हुई हैं। और यहाँ पर अगर आप देखें H D F C bank को देखें तो यहाँ पर ये यहीं पर ही खड़ा हुआ है, अभी तक मूव देखने को नहीं मिला है। और मैंने ये देखा है जब भी स्टॉक मेरी एवरेजेस के ऊपर आता है, कोई पैटर्न इंटरेस्टिंग हो तो चीज़ भागती है। एज ऑफ now आप देखें इस चार्ट को मैंने इनलार्ज करा, इस चार्ट को इनलार्ज करा, ये इस एवरेजेस को देखिए क्रॉस कर चुका है, इसको क्रॉस कर चुका है, इसके ऊपर निकल चुका है, ठीक है। और एक चीज़ और देखें आप, यहाँ पर ये मेरी अपनी एक और इंडिकेटर्स मैंने बना रखे हैं। और यहाँ पर मेरा ऐसा मानना है कि गोइंग एट थोड़ा सा भी स्टॉक ऊपर बढ़ेगा, थोड़ा सा भी स्टॉक ऊपर बढ़ेगा तो यहाँ पर एक बड़ी कैंडल ऐसी बनेगी ग्रीन कलर की, ये तो ब्लू है मेरा, तो बड़ी तेज़ी से यहाँ पर मुझे लगता है अप मूव देखने को मिल सकता है। एवरेजेस यहाँ पर क्रॉस हुई हुई हैं, यहाँ पर एवरेजेस क्रॉस हुई हुई हैं। और अभी मैं आपको एक चीज़ और बड़ी इंटरेस्टिंग दिखाता हूँ, ये है मेरा एच डी एफ सी, ये मेरा है हेज फंड ट्रेंड लाइन। अब आप यहाँ पर एक चीज़ देखें, ये देखें, ये, ये एक टॉप, ये दूसरा टॉप, मेरी लाइन अपने ऑटोमेटिकली ड्रॉ होके आ रही है। और ये लाइन ये बोल रही है कि एक बार को ये इन लेवल्स के ऊपर निकल गया, 1411, 1412 के अराउंड निकल गया, तो ये तेज़ी से पा-, भाग जाएगा। उस समय क्या है, ये मतवाला हाथी पागल हो जाएगा, इस गैप को भी फिल करेगा। 1465, 1480 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ अगर आप देखें, यहाँ पर एक चीज़ देखें तो यहाँ पर एक राउंडिंग बॉटम भी बन रहा है। तो आइडियली अगर आप देखें यहाँ पर, आइडियली अगर आप देखें तो ये एक काफ़ी अच्छा बेस है भाई, ये फोर्टीन, थर्टीन फिफ्टी के अराउंड बेस आ रहा है। इसके नीचे की क्लोजिंग आए तो निकल जाएं, इन स्तरों पर करेक्शंस पर एक्यूमुलेट करना चाहिए टेक्निकली। और एक बार ये स्टॉक इस लाइन को तोड़ के भागा, इस लाइन को तोड़ के भागेगा तो काफ़ी तेज अपमूव देखने को मिलेगा, तो काफ़ी तेज यहाँ पर अपमूव देखने को मिलेगा। और ये H D F C bank का मैंने टेक्निकल चार्ट स्टडी आप लोगों के साथ इन डिटेल बड़े अच्छे से मैंने शेयर करा है। एक डिस्क्लेमर है, H D F C bank को शुक्रवार को हमने अपने वायदा बाज़ार वाले क्लाइंट्स को, आ, रिकमेंड करा है खरीदने के लिए, और सब कुछ मैंने आपके अच्छे से शेयर करा है for the purpose of learning, for the purpose of earning. H D F C bank अच्छे से शेयर करा है, लेकिन एक चीज़ दोस्तों रह गई, एक चीज़ रह गई है, मैं भूल गया हूँ, तो दोबारा से चार्ट पे चलते हैं। दोबारा से चार्ट पे मैं चल रहा हूँ। यहाँ पे देखिए चार्ट तो शेयर करा है और H D F C bank nifty को अंडर परफॉर्म कर रहा है। ये देखिए अंडर परफॉर्म कर रहा है, बट एक बार ये लाइन 1410, 1411 की तोड़ी तो इतनी तेज़ी से भागेगा कि ये मतवाला हाथी ना सिर्फ पागल होगा, nifty को भी दोस्तों, nifty को भी दोस्तों आउट परफॉर्म करेगा। तो पहला पिक है मेरा H D F C bank जो मैंने आपके साथ शेयर करा है for the purpose of learning and earning. और एक वादा और है कि वीडियोस को मैं थोड़ी फ्रिक्वेंसी बढ़ाऊंगा और अब एक वीडियो तो हर संडे में रिलीज़ करूंगा ही करूंगा। और जब भी कोई अच्छा stock worth learning and earning मेरे को नज़र आएगा तो एक वीडियो वीकडे पे भी लेके आऊँगा। तो फॉर द टाइमली अपडेट एक तो चैनल को सब्सक्राइब करें, गुजारिश है, बिना गुजारिश के तो देखिए छोटे बच्चे को पिज़्ज़ा नहीं मिलता, भगवान से भी मांगना पड़ता है, तो मैं भी आपसे मांग रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करें। और दूसरी मांग ये है, विनती आपसे ये है, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और एक दूसरा स्टॉक मैं आपके साथ शेयर करूं, काला गुलाब, तो उससे पहले मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं अपनी परफॉर्मेंस। हमारा जो momentum Trading है उसकी परफॉर्मेंस मैं जून एंड पे पोर्टल पे अपलोड करूंगा। काफ़ी रॉकिंग परफॉर्मेंस है। फ्यूचर trading के अंदर 1,25,000 का परफॉर्मेंस दिया है। One of the rocking performance मेरा यहाँ पे देखने को मिल रहा है, one of the rocking performance मेरा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और फॉर पूरी डिटेल्स के लिए आप, आप राइट साइड में आई बटन आ रहा है वहाँ पे क्लिक कीजिए। और ऑप्शंस में भी अब मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ता जा रहा है। 27,000, 28,000 की जुलाई एक्सपायरी का प्रॉफिट वहाँ पे खड़ा हुआ है। और सब्सक्रिप्शन के लिए आपको जो डिटेल चाहिए, आप राइट साइड पे आई बटन आ रहा है वहाँ पर आप क्लिक कीजिए। और अब मैं दूसरी स्टॉक पिक आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, वो है काला गुलाब। काला गुलाब क्यों है? क्योंकि कंपनी है दोस्तों गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स, और ये वो कंपनी है जो कि काला खिजाब डाई लेके आई थी भारत के अंदर।
और एफएमसीजी स्पेस से है, एफएमसीजी स्पेस भाग रहा है और इस स्टॉक का भी टेक्निकल पैटर्न अच्छा है। क्यों मुझे गोदरेज कंज्यूमर अच्छा लग रहा है वो आपको समझ में आएगा जब आप इसका देखेंगे दोस्तों टेक्निकल चार्ट, और चार्ट देख के ही पूरी क्लैरिटी आएगी। तो मैं आपको दिखाता हूँ गोदरेज कंज्यूमर का दोस्तों टेक्निकल चार्ट आपके सामने है। गोदरेज कंज्यूमर का टेक्निकल चार्ट देखिए, चार्ट देखिए हर बार ऐसा नहीं होता है कि चीज़ में रिवर्सल पे पकड़ें। देखिए यहाँ पर हुआ ब्रेकआउट, ये देखिए लाइन जो है थोड़ा गलत ड्रॉ हुआ है, इसको डिलीट करना पड़ेगा। और मैं जो एक चीज़ और शेयर करूंगा, ये वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये अनकट अनएडिटेड वर्जन है, क्योंकि अगर मुझे रेगुलर वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करने हैं तो जैसे हम स्पॉन्टेनियसली बोलते हैं वैसा मैं बोल रहा हूँ। देखिए गोदरेज कंज्यूमर में यहाँ पर हुआ एक ब्रेकआउट, 835 के ऊपर ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट की क्लोजिंग थी 878 की। जब ये क्लोजिंग थी, देखिए जब ये क्लोजिंग थी बाय था, बट उस समय हमारे पास स्टॉप लॉस नहीं था। मुझसे आप पूछते हैं स्टॉप लॉस क्या है, तो मैं बोलता इसके नीचे क्लोज हो जाए। भाई इस कैंडल पे इसके नीचे क्लोजिंग थी 787 पर। अब अगर हम देखें तो स्टॉक ने एक्यूमुलेशन करा है, यहाँ पर एक ये पैटर्न्स बन गए हैं और अब एक सपोर्ट निकल के सामने आया है। देखिए जो सपोर्ट है trading के नज़रिए से है, ये ब्रेकआउट लेवल है और ब्रेकआउट लेवल ही एक सपोर्ट बन गया है, ये पिवट बन गया है। तो मेरी समझ से 883 के अराउंड चल रहा है। ठीक, trading करते हैं तो मेन चीज़ है स्टॉप लॉस 835, 835 के नीचे की क्लोजिंग आए तो निकल जाना चाहिए। एल्स गोदरेज कंज्यूमर भी मुझे लगता है एफएमसीजी स्पेस से फायर करने को तैयार है, लेकिन अब मैंने स्टॉप लॉस बोला है तो मैं लिख दूं। कई लोग क्या है स्टॉप लॉस नोट नहीं कर पाते हैं, उनको हर चीज़ रिटर्न में चाहिए। तो 835 यहाँ पर एक स्टॉप लॉस हो गया, इसके नीचे की क्लोजिंग है। एल्स मुझे लगता है स्टॉक फायर करेगा, फायरिंग में मुझे लगता है यहाँ पर 938 ये पहला पड़ाव लगता है, मतलब कि टारगेट की भी एक लेवल नहीं होते हैं। पहला लेवल मुझे लगता है ये आएगा, ये 925 के अराउंड के लेवल दिखा रहा है। और इवेंचुअली मुझे लगता है जिस तरीके से एफएमसीजी में मूव बना हुआ है ये लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं। सब लोग लीवर आईटीसी देख रहे हैं, 960 के लेवल्स भी देख मिल सकते हैं। तो बेसिकली मुझे लगता है आप लें 920 से लेकर 950 का टारगेट जोन, मुझे लगता है 920 से लेकर 950 का जो टारगेट जोन है वो गोदरेज कंज्यूमर्स में देखने को मिल सकता है। तो आज मैंने सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के अंदर, self employment with Rakesh Bansal के अंदर दो बेहतरीन आपके साथ पिक शेयर करी। पहला मतवाला हाथी यानी कि एचडीएफसी बैंक, दूसरा काला गुलाब यानी कि गोदरेज कंज्यूमर। तो आज के लिए self employment with Rakesh Bansal में इतना ही। अपना प्यार और स्नेह बनाए रखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। फिर जल्दी दोबारा मिलूंगा, जैसे ही रेगुलर कंटेंट मिलेगा वैसे ही आपसे मिलूंगा। Thank you, bye bye.